स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम मन इस कविता का स्वाध्याय देखेंगे। सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। एक, उचित जोड़ियाँ मिलाइए। मछली प्यासी, गीतों के स्वर अमर, रेल की पटरियाँ मौन, आकाश सूना। प्रश्न दो, परिणाम लिखिए। एक, सितारों का छिपना। उत्तर, आकाश का सूना होना। दो, तुम्हारा गीतों को स्वर देना। उत्तर, उन गीतों का अमर हो जाना। प्रश्न तीन, सरल अर्थ लिखिए। मन की से बरसी आँखें तक। उत्तर, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि व्यक्ति अपने मन में दुख को कब तक संभाल कर रख सकता है। आखिर में उसके हृदय की पीड़ा काले बादलों का रूप धारण कर लेती है और आंसुओं के रूप में प्रस्तुत होती है। अगला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। एक, लिखिए। निम्नलिखित हाइकू द्वारा मिलने वाला संदेश। करते जाओ पाने की मत सोचो जीवन सारा। उत्तर, कर्म करते रहिए, फल की अपेक्षा मत कीजिए। भीतरी कुंठा नयनों के द्वार से आई बाहर। उत्तर, व्यक्ति को रोने के बाद राहत मिलती है। रोने से व्यक्ति का मन हल्का हो जाता है। दो, कृति पूर्ण कीजिए। हाइकू में प्रयुक्त महीना और उसकी ऋतु। उत्तर, महीना फागुन, ऋतु वसंत। प्रश्न तीन, उत्तर लिखिए। एक, मझधार में डोले। उत्तर, जीवन नैया। दो, छिपे हुए। उत्तर, सितारे। तीन, धुल गए। उत्तर, विषाद। चार, अमर हुए। उत्तर, गीत। प्रश्न चार, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। एक, चलती साथ पटरियाँ रेल की फिर भी मौन। उत्तर, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि व्यक्ति इस संसार में अकेला आता है और अकेला चला जाता है, कोई किसी का नहीं होता। दुख में व्यक्ति का साथ कोई नहीं देता है। जिस प्रकार रेल की पटरियाँ एक साथ तो चलती है, फिर भी एक दूसरे से मिलती नहीं है। उन्हें एक दूसरे से कोई सरोकार नहीं होता, वे सदैव मौन साधे रहती है। दो, कांटों के बीच खिलखिलाता फूल देता प्रेरणा। उत्तर, यहाँ कवि कहते हैं कि प्रकृति इंसान को प्रेरणा देने का अनमोल कार्य करती रहती है। वह मनुष्य के लिए प्रेरक है। जीवन में चारों ओर संकट रूपी कांटे ही कांटे होते हैं। ऐसे में व्यक्ति को उन कांटों के बीच से मार्ग निकालने की प्रेरणा खिलखिलाता फूल ही देता है।
अगला प्रश्न उपयोजित लेखन पर आधारित है। वक्तृत्व प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पाने के उपलक्ष्य में आपके मित्र सहेली ने आपको बधाई पत्र भेजा है, उसे धन्यवाद देते हुए निम्न प्रारूप में पत्र लिखिए। उत्तर, 10 मई 2023। प्रिय मित्र राम, सप्रेम नमस्ते। कल ही मैंने समाचार पत्र में पढ़ा कि तुम्हें वक्तृत्व प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार मिला है। यह बहुत ही गर्व की बात है, इसीलिए तुम्हारा अभिनंदन करने के लिए मैं यह पत्र लिख रहा हूँ। राम, तुम बचपन से ही भाषण कला में निपुण रहे हो। तुम्हारे पास किसी भी विषय पर खुलकर बात करने का कौशल है। तुम वाचन कौशल में भी निपुण हो। इसी कारण किसी भी विषय पर तुम अपने विचार व्यक्त कर सकते हो। मेरे परिवार वालों ने भी तुम्हारा अभिनंदन किया है। राम, तुम मेरे मित्र हो, इस बात का मुझे बहुत गर्व है। जल्द ही छुट्टियां शुरू होने वाली है, तब मैं तुमसे भाषण कला के कौशल सीखने वाला हूँ। आशा करता हूँ कि तुम छुट्टियों में मेरे घर अवश्य आओगे। तुम्हारा प्रिय मित्र कुमार राजेश मेहता, 202 हरिनिवास, गांधीनगर, मुंबई चार शून्य शून्य एक शून्य चार। Email ID Rajesh forty five at the rate Gmail dot com. तो बच्चों, इस कविता का स्वाध्याय यही समाप्त होता है। यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना ना भूलें।